बिहार के वीरों को नमस्कार, सबका स्वागत करता हूं cracknow पर। और पार्ट वन हमने देख लिया था बिहार करंट अफेयर का निचोड़ या क्रक्स के नाम से ये वीडियोस हैं। पूरे बिहार का करंट अफेयर जनवरी 2021 से मार्च 2022 तक का हम इन पार्ट तीन पार्ट में कवर करेंगे। आज सेकंड पार्ट हम देख रहे हैं। पहला पार्ट आप लोगों को पसंद आया, कुछ लोगों ने कहा था ब्लैक पेन का इस्तेमाल करिए, तो आज मैंने वो भी किया है ताकि आपको कोई समस्या ना आए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आज का ये पार्ट टू का पहला क्वेश्चन, गैंडों का संरक्षण एवं प्रबंधन के क्षेत्र में बिहार का कौन सा उद्यान है जिसको प्रथम स्थान मिला है? तो संजय गांधी जैविक उद्यान याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है संजय गांधी जैविक उद्यान। गैंडों का यानी राइनोज का प्रोटेक्शन और मैनेजमेंट के क्षेत्र में संजय गांधी जैविक उद्यान को मिला है पहला स्थान विश्व में। तो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, ये सिर्फ राज्य देश की बात नहीं है, वर्ल्ड में पहला स्थान मिलना गैंडों के संरक्षण और प्रबंधन के लिए संजय गांधी जैविक उद्यान को बहुत महत्वपूर्ण करंट अफेयर है, ये याद रखना है। ठीक है, तो संजय गांधी को गैंडों का संरक्षण और प्रबंधन से आप याद रखना है। एक और चीज़ है, मैं क्यों इतना जोर दे रहा हूँ संजय गांधी को यहाँ से जोड़ने के लिए, क्योंकि एक क्वेश्चन है भारतीय जैव विविधता पुरस्कार ये मिला है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व को। तो जैव विविधता के पुरस्कार मिला वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, और आप इसको ऐसे याद रखेंगे, महर्षि वाल्मीकि जो थे बहुत महत्वपूर्ण, बहुत इंपॉर्टेंट कवि रहे हैं, और ये इनमें काफ़ी विविधता थी, काफ़ी चीज़ें इन्होंने लिखी, रामायण लिखी वाल्मीकि ने। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं विविधता किस में है, वाल्मीकि में है। ठीक है, ऐसे लिंक करिएगा क्योंकि वहाँ एग्जाम हॉल में बहुत सारे कंटेंट आपके पास होता है तो वहाँ एलिमिनेट करने में दिक्कत होती है। नालंदा का भी नाम आएगा, तो इसलिए वाल्मीकि को याद रखना है विविधता पुरस्कार के लिए, संजय गांधी जैविक उद्यान को याद रखना है आपको गैंडों के संरक्षण और प्रबंधन के लिए। ये बातें याद रहेंगी। अगला क्वेश्चन है बिहार का फिश फीड मिल। तो जो फिश हैं, मछलियां हैं, उनको दाना बनाने के लिए फतुहा पटना में एक मिल बनाई गई है जिसको आपको याद रखना है। और ये बिहार की पहली मिल है जो फिश का जो है फीड, जो खाना है, दाना है, उसको बनाया जाएगा। तो बिहार का पहला फिश फीड मिल बन रहा है फतुहा पटना में। ठीक है, याद रखना है। अगला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है राज्य का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क। तो राज्य का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क बन रहा है गया में। ऐसी क्वेश्चंस जो सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क होगा या सबसे बड़ी जो भी चीज़ें होंगी वहाँ से बिहार क्वेश्चन पूछता है। तो राज्य का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल पार्क होगा गया में, याद रखना है आपको। जैव विविधता पुरस्कार मैं बता चुका हूँ, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। अगला क्वेश्चन है राज्य की पहली फार्मर प्रोड्यूसर चाय कंपनी। महत्वपूर्ण है ये, जो चाय बागान में काम करने वाली महिलाएं या जो दूसरे कर्मी हैं उनको अब फार्मर प्रोड्यूसर बेस्ड चाय की कंपनी बनाई जा रही है किशनगंज जिला में। तो आपको ये याद रखना है, फार्मर प्रोड्यूसर चाय कंपनी बन रही है बिहार के किशनगंज जिले में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको।
एक क्वेश्चन बहुत वायरल हुआ है, बहुत ज़्यादा इस पे हिट हुआ है। 175 टन भार उठाने वाली क्रेन का निर्माण किया जा रहा है बिहार के जमालपुर रेल कारखाना में, ठीक है। इसका क्या महत्वपूर्णता है, 175 टन का भार उठा पाएगी, तो काफ़ी हैवी मशीन है ये, क्रेन है बेसिकली, क्रेन आपको पता होगा जो वेट उठाती हैं, तो 175 टन तक भार उठा पाएगी। जमालपुर रेल कारखाना में इसका निर्माण किया जा रहा है, तो याद रखना है, महत्वपूर्ण है ये क्वेश्चन। राज्य का सबसे बड़ा इथेनॉल प्लांट बन रहा है पूर्णिया में। पूर्णिया में मैं ऑलरेडी दो तीन चीज़ें आपको बता चुका हूँ, तो आप ऐसे करिएगा, पूर्णिया बन लिखिएगा पेपर पे, फिर उसको गोल करके लिख लीजिएगा। जैसे मैं आपको कई सारी करंट अफेयर ऑलरेडी ऐसे बताता हूँ, तो आप यहाँ लिख लेंगे इथेनॉल प्लांट सबसे बड़ा, फिर लिख लेंगे जूट पार्क सबसे बड़ा। तो जो भी चीज़ें बन रही हैं आप उनको ऐसे ऐसे करके लिखते जाएंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि हर कई जिलों में बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। जब पटना में बहुत मैक्सिमम चीज़ें हैं तो पटना में भी आप ऐसे लिख सकते हैं। ये आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेगा, क्योंकि अलग अलग फैक्ट्स को इकट्ठा करना दिक्कत होती है, लेकिन एक ही ज़िले में कितनी चीज़ें हो रही हैं फिर उनको एक साथ पढ़ लेंगे तो आसानी होगी, ठीक है। स्टूडेंट के तौर पर मैं आपको ये बता रहा हूँ। अगला है बिहार का खेल रत्न पुरस्कार, महत्वपूर्ण है। बिहार खेल रत्न पुरस्कार 2021 के दिए गए हैं प्रमोद भगत और शरद कुमार को। आपको पता होगा ये दोनों ही जो व्यक्तित्व हैं, ये दोनों ही पैरा ओलंपिक से संबंधित हैं, जो पैरालंपिक हुआ टोक्यो में। तो बिहार खेल रत्न पुरस्कार प्रमोद भगत और शरद कुमार को दिया गया है। आपको इनमें थोड़ी सी जानकारी और रखनी है। प्रमोद भगत जो हैं, इनको गोल्ड मेडल मिला था, यानी स्वर्ण पदक मिला था बैडमिंटन के लिए, पैरा बैडमिंटन <clears throat> के खिलाड़ी हैं प्रमोद भगत। और शरद कुमार जो हैं, इनको ब्रॉन्ज मेडल या कांस्य पदक मिला है ऊंची कूद के लिए। तो आपको इनके मेडल भी याद रखने हैं। इससे एक क्वेश्चन बनेगा, मैं इसको बहुत इंपॉर्टेंट मान रहा हूँ, जितना भी करंट अफेयर में बनाता हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आप देख भी पा रहे होंगे वीडियो जो आपका पहला वाला क्रक्स वीडियो पार्ट वन इसका, वो आप लोगों ने पसंद भी किया है। एक ही दिन में 2000 से ज़्यादा व्यूज़ उस पर आए हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है ये वीडियोज़। <clears throat> बट इसको ज़रूर याद रखना है, याद सारा रखिए, बट प्रमोद भगत के बारे में तीन बातें याद रखनी है। पैरा बैडमिंटन से संबंधित हैं, गोल्ड मेडल मिला है और बिहार खेल रत्न पुरस्कार भी इनको दिया है। ऐसे ही शरद कुमार ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक ऊंची कूद से संबंधित हैं ये। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राज्य का पहला बायोगैस प्लांट, तो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है बायोगैस प्लांट या ऐसी चीज़ें जो कार्बन उत्सर्जन को कम करती हों। तो राज्य का पहला बायोगैस प्लांट बन रहा है ब्रह्मपुर बक्सर में, ठीक है, ब्रह्मपुर बक्सर में। और इसके लिए राज्य सरकार का जो है समझौता हस्ताक्षरित हुआ है गेल इंडिया के साथ, ठीक है, गेल इंडिया कंपनी के साथ इनका हस्ताक्षर हुआ है इसके लिए। तो ये भी याद रखना कि किसके सहयोग से बनाया जाएगा, गेल इंडिया के सहयोग से बायोगैस प्लांट ब्रह्मपुर बक्सर। ध्यान रहेगा आपको। बायो देखिए, वैसे बायो वैसे बक्सर वैसे ब्रह्मपुर, तो बड़ा इजी है, ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत देश के 100 पर्यटन स्थल जो विकसित किए गए हैं उसमें सासाराम का चौदहवां स्थान है। आपको पता है सासाराम में शेरशाह सूरी का मकबरा है और पर्यटन की दृष्टि से सौ पर्यटन स्थल में चौदहवां स्थान मिला है सासाराम को बिहार से। याद रखना है, एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत यहाँ मैं बात कर रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है, बिहार का पहला नगर वन गया में बनाया जा रहा है। बिहार का पहला नगर वन याद रखना है आपको। ई भंडारण प्रणाली लागू करने वाला बिहार प्रथम है पूरे देश में, ई भंडारण प्रणाली, ठीक है, याद रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन जिसमें बिहार प्रथम होता है वो बहुत पूछे जाते हैं, क्योंकि बिहार अंतिम तो बहुत सारी चीज़ों में है, बट प्रथम जहां होगा वहां से क्वेश्चन ज़्यादा संभावना रहेगी कि बने। तो ई भंडारण प्रणाली लागू करने वाला बिहार प्रथम राज्य है। सुखेत मॉडल की चर्चा बहुत हुई है, याद रखना है, बहुत थ्री स्टार रेटेड क्वेश्चन है ये, मतलब ये जो मैं थ्री स्टार बना रहा हूँ ये समझिए आउट है क्वेश्चंस, ये आपको मिलेगा ही देखने, ठीक है। तो सुखेत मॉडल जो है ये मधुबनी जिले से संबंधित है, मधुबनी जिला का है सुखेत मॉडल। और इसकी जो मोदी ने, प्रधानमंत्री मोदी ने इसकी चर्चा भी की थी मन की बात में। तो सुखेत मॉडल मधुबनी का है और यहाँ गाय के गोबर के बदले रसोई गैस प्रदान की जाती है व्यक्तियों को, यानी आपको गाय का गोबर देना है उसके बदले रसोई गैस मिलेगी आपको। तो सुखेत मॉडल कहाँ से संबंधित है? मधुबनी जिला से संबंधित है। बहुत महत्वपूर्ण है ये, ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है बिहार में बेरोजगारी दर, तो ये ध्यान रखना है, अगर करंट में पूछेगा कि अभी कितनी है तो तेरह पॉइंट आठ परसेंट है, लेकिन ये दो बार आ चुका है सेंटर ऑफ मॉनिटरिंग इंडिया का इकोनॉमी का ये डाटा, तो तेरह पॉइंट आठ परसेंट वहाँ देख लीजिएगा, और एक ग्यारह पॉइंट पाँच परसेंट। तो फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक अगर आप देखेंगे तो फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक तो था one point eleven point five percent और अभी है जो दो हज़ार बाईस का डेटा है इसमें है तेरह पॉइंट आठ परसेंट। तो दोनों ध्यान रखिएगा वहाँ कौन सा पूछ रहा है, ठीक है। वैसे बिहार में अभी बेरोजगारी दर जो है वो तेरह पॉइंट आठ परसेंट है, ये आपको याद रखना है। मैंने दोनों ही संभावनाएं आपको बता दी हैं, ठीक है। तेरह पॉइंट आठ परसेंट ये किसकी रिपोर्ट है? Centre of monitoring India economy की है, और जो मैंने बताई है ग्यारह पॉइंट पाँच वो भी centre for monitoring Indian economy की है, लेकिन वो फरवरी दो हज़ार इक्कीस का डाटा है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेव अवर गार्डियन ट्री, ये महत्वपूर्ण है, सेव अवर गार्डियन ट्री, ये कहीं पे ट्री लिखा है कहीं पे ट्रीप लिखा है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, आप सेव अवर गार्डियन याद रखो। और पेड़ों को बचाने के लिए आंदोलन है, जीविका दीदी जो हैं वो इस आंदोलन से जुड़ी हुई हैं। तो बिहार में जीविका दीदियों का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, वो चाहे कोविड के समय में हो चाहे वो वैसे भी हो। तो सेव अवर गार्डियन ट्री एक आंदोलन है ये बेसिकली, और ये आंदोलन चलाया जा रहा है पेड़ों को बचाने के लिए आंदोलन। ऐसा ही मैंने नेचर क्योर्स यू बताया था पिछली वीडियो में, नेचर क्योर्स यू, ठीक है। नेचर आप जानते हैं, cures C U R E S cures, मतलब आपको क्योर करता है, आपका उपचार करता है, ठीक करता है। तो नेचर क्योर्स यू नाम की जो आंदोलन है ये चल रहा है कि घर में वृक्ष लगा के आप जो ऑक्सीजन प्रदान करते हैं उन वृक्षों को घर के अंदर लगाया जाए। तो नेचर क्योर्स यू में पौधे घर के अंदर लगाए जाते हैं। और सेव अवर गार्डियन ट्री जो है आंदोलन, इसमें पेड़ों को बचाने के लिए आंदोलन है। तो मैं आपको चीज़ों को रिवाइज भी करवाऊंगा ताकि आप वहाँ एग्ज़ाम हॉल में आसानी से चीज़ों को एलिमिनेट कर पाएँ, क्योंकि मेरा उद्देश्य है कि आप बेहतर कर पाएँ। सिर्फ पढ़ाने से कोई फ़ायदा नहीं, वो आपको कहीं भी मिलेगा कंटेंट, बट मैं आपको चीज़ें क्लियर, क्रिस्टल क्लियर कराने के लिए यहाँ पे हूँ। देश का पहला डॉल्फिन सेंटर, जो देश का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर है, ये पटना में बन रहा है, साइंस कॉलेज पटना। सिर्फ पटना याद मत रखिएगा, देश का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर पटना सबको पता है, बस साइंस कॉलेज भी आपको याद रखना है, ठीक है। साइंस कॉलेज पटना में देश का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर बन रहा है, ठीक है, याद रहेगी इतनी बात। चलिए आगे देखते हैं, tiger guard award. Tiger guard award मिला है मोहम्मद आरिफ को बाघ संरक्षण के लिए, इनके महत्वपूर्ण प्रयासों के लिए टाइगर गार्ड अवार्ड। मैंने आपको बिहार में कितने टाइगर हैं इस पे टेलीग्राम पे डिटेल्ड में बताया है कि अगर 2018 के सेंसस से पूछेगा क्वेश्चन, जो टाइगर सेंसस 2018 में हुआ तो उसमें 31 हैं, ठीक है। लेकिन जो आईएसएफआर रिपोर्ट आई है उसमें भी बाघ की गणना की गई है तो उसके हिसाब से 32 हैं। ये दोनों बातें आपको याद रखनी है, वहाँ क्या पूछता है उस पर डिपेंड करेगा। अगर वो आईएसएफआर रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पूछेगा तो वाल्मीकि बाघ अभ्यारण्य में 32 हैं इस समय, जो टाइगर रिजर्व है एक। और अगर पूछेगा कि 2018 के सेंसस से या पूछे कितने हैं, उसमें रिपोर्ट का नाम ना हो तो 31 आंसर होगा। और बाघ के संरक्षण के लिए टाइगर गार्ड अवार्ड दिया गया है मोहम्मद आरिफ को, ध्यान रखना है आपको इतनी बात। अगला क्वेश्चन है, 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बिहार शिक्षा परियोजना में प्रथम पुरस्कार मिला है। 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर झांकियां दिखाई गई थी, ये गांधी मैदान पटना की मैं बात कर रहा हूँ। 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बिहार के लिए स्पेशली ये बात हो रही है। राष्ट्रीय स्तर पे तो उत्तर प्रदेश की झांकी को प्रथम स्थान मिला है, लेकिन गांधी मैदान पटना में जो स्वतंत्रता दिवस मनाया गया उसमें जो झांकी दिखाई गई उसमें बिहार शिक्षा परियोजना परिषद की झांकी थी, उसको प्रथम पुरस्कार मिला है। ध्यान रखेंगे आप इतनी बात, ये बिहार के लिए है स्पेसिफिक डाटा, ठीक है। 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर अगर बिहार का पूछेगा तो बिहार शिक्षा परियोजना परिषद की झांकी थी, उसको प्रथम पुरस्कार मिला है। अगर पूछे गणतंत्र, ये माफ कीजिएगा, ये गणतंत्र दिवस के अवसर पे जो झांकी प्रदर्शित की गई उसमें उत्तर प्रदेश का पूछेगा, ठीक है, तो उत्तर प्रदेश को प्रथम है, ये ध्यान रखिएगा। वो मैं हालांकि जब अभी इन ये बिहार स्पेशल खत्म करने के बाद मैं करंट अफेयर कराऊंगा, National Current Affairs, तो उसमें आपको मिल जाएगा, उसका भी क्रक्स बनाऊंगा 2-3 पार्ट में National Current Affairs का, वो भी जरूर देख लीजिएगा। मैं बहुत कम डाटा रखता हूं, आपको ये बात पता भी होगी, तो मैं उसी का भी वैसा ही बना दूंगा 3 पार्ट में। नीतीश कुमार ने गांधी मैदान में झंडा फहराया है 15वीं बार, तो इसमें यह पूछ सकता है कि इन्होंने किसका रिकॉर्ड तोड़ दिया है, तो श्री कृष्ण शुक्ल, श्री कृष्ण सिंह जो पहले मुख्यमंत्री भी रहे हैं बिहार के, उन्होंने चौदह बार झंडा फहराया था, उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पंद्रहवीं बार झंडा फहरा के गांधी मैदान पटना में, ठीक है। तो इनसे पहले सबसे ज़्यादा बार झंडा फहराने का रिकॉर्ड था श्री कृष्ण सिंह के पास चौदह बार, तो अभी पंद्रहवीं बार हो गया है नीतीश कुमार का, याद रखना, इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है ये। अगला क्वेश्चन है, बिहार पंचायत चुनाव 2021 की अधिसूचना कब जारी की गई? पैंसठवीं बीपीएससी में ऐसा एक क्वेश्चन पूछा गया था कि अधिसूचना से जब वहाँ पे विधानसभा के इलेक्शन हुए थे, तो मुझे लगता है पंचायत चुनाव अधिसूचना का भी पूछ सकता है। तो 24 अगस्त 2021 को बिहार पंचायत चुनाव 2021 की अधिसूचना जारी की गई थी और 24 सितंबर को पहला मतदान हुआ था, जो कि कुल 11 चरणों में हुआ था। इस पे मैंने पंचायत चुनाव का एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, तो मैं डिटेल्ड में नहीं जाऊंगा। दूसरे चरण में सबसे कम मतदान हुआ था, दसवें चरण में सबसे अधिक मतदान हुआ था। ये सारी बातें मैं उस वीडियो में बता चुका हूं बिहार पंचायत चुनाव में, तो यहाँ मैं इसको स्पेसिफिक नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। बस याद रखना, अधिसूचना 24 अगस्त को शुरू हुई थी, आ, मतलब जारी हुई, और इसी दिन से यहाँ पे जो है वो लग गया था जो आचार संहिता होती है। फिर एक महीने बाद सही 24 सितंबर को पहला इलेक्शन हुआ। और ये जो अधिसूचना किसने जारी की, तो मुख्य जो चुनाव आयुक्त हैं यहाँ के बिहार के चुनाव आयुक्त दीपक प्रसाद, ठीक है, बिहार के चुनाव आयुक्त हैं ये दीपक प्रसाद, इन्होंने ये अधिसूचना जारी की थी। तो पूछ सकता है मुख्य चुनाव आयुक्त बिहार के कौन है, तो बिहार के चुनाव आयुक्त हैं दीपक प्रसाद, याद रखिएगा। अधिसूचना जारी हुई 24 अगस्त 2021, इतना याद रहेगा करंट अफेयर। चलिए, एक तरकारी ब्रांड शुरू किया गया है बिहार सरकार के द्वारा, और तरकारी ब्रांड आपको समझ में आ रहा होगा, तरकारी सब्जी को कहते हैं, तो ये बस इतना ही याद रखना है, सब्जी को बढ़ावा देने के लिए तरकारी ब्रांड विकसित किया गया है बिहार सरकार के द्वारा। अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर है, बहुत महत्वपूर्ण है ये, जयनगर, मधुबनी और कुर्था नेपाल के मध्य हाई स्पीड ट्रेन जो है विकसित की जा रही है, जिसकी कुल दूरी 50 किलोमीटर होगी। ये एक बार अपडेट कर लीजिएगा, 50 मुझे लग रहा है गलत है, देख लीजिएगा फिर भी ये कितना है, ठीक है। जयनगर, मधुबनी और कुर्था नेपाल के मध्य हाई स्पीड ट्रेन की बात हो रही है। यहाँ पे ट्रेन कई सारी हैं, बट ये हाई स्पीड ट्रेन का इसका एक किलोमीटर मैं एक बार चेक कर लूंगा, 50 किलोमीटर है कि क्या है, ठीक है। बट आपको जगह याद रखनी है, जयनगर जो कि मधुबनी में है और कुर्था जो कि नेपाल में है, इनके मध्य हाई स्पीड ट्रेन जो है चलाई जा रही है। अगला है वंदना कुमारी, इनको जल संरक्षण, खेती, पशुपालन आदि के लिए, कृषि के जो है विकास के लिए पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो वंदना कुमारी का नाम याद रखना है। जल संरक्षण, खेती, पशुपालन या कृषि से संबंधित क्षेत्र में इनके योगदान के लिए वंदना कुमारी को पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय पुरस्कार प्रदान किया गया है, ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, मुजफ्फरपुर में कैंसर अस्पताल खोला जा रहा है जो कि बिहार का पहला होगा। तो मुजफ्फरपुर में कैंसर अस्पताल टाटा मेमोरियल जो है इंस्टीट्यूशन है, आप जानते हैं मुंबई का महत्वपूर्ण कैंसर संस्थान है टाटा मेमोरियल, उसके साथ इन्होंने समझौता किया है। 300 करोड़ रुपए का समझौता है ये, और मुजफ्फरपुर में कैंसर अस्पताल बनेगा। तो ध्यान रखना है बिहार में कहाँ बन रहा है कैंसर अस्पताल, मुजफ्फरपुर में, ठीक है, टाटा मेमोरियल के सहयोग से 300 करोड़ की इसमें जो है लागत आएगी। अगला क्वेश्चन है गरिमा गृह पटना। गरिमा गृह पटना बहुत महत्वपूर्ण है, ट्रांसजेंडर्स को सशक्त बनाने के लिए है ये गरिमा गृह पटना। और ट्रांसजेंडर के लिए मैंने अभी जो नाच बाजा डॉट कॉम की मैंने बात की थी कि एक महिला है जो पटना से संबंधित है, उस पर मैंने टेलीग्राम पे क्वेश्चन डाला हुआ है, वहाँ से आप देख पाएंगे उसको। तो गरिमा गृह पटना जो है ट्रांसजेंडर को सशक्त बनाने के लिए ये गरिमा गृह बनाया जा रहा है जो कि पटना में है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, पटना से संबंधित महिला से क्वेश्चन मैं ऑलरेडी बना चुका हूं। तो कहाँ है गरिमा गृह? पटना में, ट्रांसजेंडर को सशक्त बनाने के लिए, इतना याद रखना है। अगला है महिलाओं के पास रोजगार। तो ये रिपोर्ट है और कि बिहार में महिलाओं के पास जो रोजगार है वो 6.6% महिलाओं के पास बिहार में वर्तमान समय में रोजगार है। तो पूछ ले आपसे कि बिहार में कितनी महिलाएं जो हैं वो रोजगार युक्त हैं, तो 6.6% टोटल जो विमेन हैं उनके पास अभी रोजगार है बिहार में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है गंगा किनारे 13 जिलों को जो है जैविक खेती के लिए चुना गया है। तो दोनों तरफ हैं ये गंगा किनारे, और वैसे गंग, गंगा जो है 12 जिलों में से होके गुजरती है, लेकिन गंगा किनारे 13 जिलों में जैविक खेती के लिए चुना गया है। तो याद रखना है क्योंकि हो सकता है ऐसा क्वेश्चन बने और जो लोग नहीं पढ़ के जाएंगे वो एलिमिनेट करेंगे कि गंगा 12 जिलों से होके गुजरती है तो 12 होंगे, तो माफ़ कीजिएगा, तो ऐसा नहीं है, 13 जिलों में जो है जैविक खेती के लिए चुना गया है गंगा किनारे, ध्यान रखना है आपको। अगला है दरभंगा एयरपोर्ट का नाम, तो ये बदल दिया गया है। दरभंगा एयरपोर्ट का नाम विद्यापति के, महाकवि विद्यापति के नाम पे रखा गया है दरभंगा एयरपोर्ट का नाम। विद्यापति को मैथिल कोकिल भी कहते हैं, तो ध्यान रखना है आपको, दरभंगा एयरपोर्ट का नाम महाकवि विद्यापति के नाम पे होगा। अगला करंट अफेयर है इनलैंड कंटेनर डिपो बन रहा है। इनलैंड कंटेनर डिपो बन रहा है पटना में, और ये किस लिए बन रहा है? कृषि उत्पादों के निर्यात के लिए। आप एक काम करिएगा, जैसे मैंने आपको पूर्णिया में बताया वैसे आप पटना में भी कर लीजिएगा, क्योंकि पटना में बहुत सारे फैक्ट्स हैं। पटना, नालंदा, राजगीर, ये पूर्णिया, ये ऐसे ज़िले हैं जिनको आपको ऐसे याद करना ही पड़ेगा, क्योंकि मोस्टली चीज़ें जो हैं पटना में हैं। ये आप ऐसे कर सकते हैं कि पटना को छोड़ सकते हैं, जो चीज़ें पटना से अलग हैं उनको गोला बना के याद कर लीजिए, फिर बाकी जो चीज़ें होंगी उनको पटना लगा सकते हैं। बट ऐसा है कि बिहार में ई ऑप्शन होता है तो ये नुकसानदायक हो सकता है आपको कि कोई ना हो, तो आप सबका याद कर लेंगे तो बेहतर होगा। तो इनलैंड कंटेनर डिपो बन रहा है पटना में, याद रखना है। और ये किस लिए बन रहा है? तो कृषि उत्पादों के निर्यात के लिए इनलैंड कंटेनर डिपो बनाया जा रहा है। दोनों बातें याद रखनी है, पटना में कृषि उत्पादों के निर्यात के लिए।
अगला है पूर्वी चंपारण जिले में स्थित कृषि विज्ञान केंद्र को, पहले तो ये याद रखना है कृषि विज्ञान केंद्र कौन सा, तो जो पूर्वी चंपारण जिले में है, इसको भारत का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार दिया गया है कृषि के क्षेत्र में कार्य करने के लिए। ध्यान रखना महत्वपूर्ण है, कृषि विज्ञान केंद्र पूर्वी चंपारण जिले के कृषि विज्ञान केंद्र को भारत का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार प्रदान किया गया है, महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना। मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना कब शुरू की गई, ऐसे क्वेश्चंस की डेट पूछता है, तो 18 जून 2021 को ये योजना शुरू की गई थी, मुख्यमंत्री उद्यमी युवा उद्यमी योजना। इसके बारे में याद रखना है, इसमें 10 लाख रुपए तक का ऋण प्रदान किया जाएगा, बिना किसी ब्याज के ये ऋण होगा, एक परसेंट ब्याज भी होगा कहीं कहीं। तो बिना किसी ब्याज क्यों है, क्योंकि महिलाओं के लिए ब्याज नहीं है, तो इसलिए हो गया है बिना किसी ब्याज के। और एक परसेंट ब्याज जो है जो पुरुषों से लिया जाएगा, युवाओं से लिया जाएगा, तो एक परसेंट ब्याज होगा। पाँच लाख रुपए इसमें अनुदान के तौर पे होंगे और पाँच लाख रुपए जो है ब्याज मुक्त ऋण होगा, ऐसी बात कही गई है। तो ये ध्यान रखना है, युवा मुख्यमंत्री उद्यमी योजना, मैं योजना जो बिहार की योजना कराई हुई है उसमें इसको डिस्कस किया है डीप में मैंने, लेकिन यहाँ थोड़ा सा आपको बता दिया है कि याद रखना है ये योजना महत्वपूर्ण है। मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना नई योजना है बिहार के लिए, 18 जून 2021 को शुरू हुई है, 10 लाख का ऋण है, इसमें 5 लाख रुपए अनुदान होगा, 5 लाख रुपए ब्याज मुक्त ऋण होगा, एक परसेंट ब्याज भी कहीं कहीं लिया जाएगा, बिना किसी ब्याज के भी है क्योंकि महिलाओं से कोई ब्याज नहीं लिया जा रहा है। इतनी बात याद रखनी है, और आप योजना वाला वीडियो देख ही चुके होंगे तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगला करंट अफेयर है एसडीजी गोल इंडिया इंडेक्स। तो आपको पता है एसडीजी गोल इंडिया जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, सतत विकास लक्ष्य सूचकांक की मैं बात कर रहा हूं ये, तो सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 के लिए जो जारी हुआ उसमें केरल को प्रथम स्थान मिला है, ठीक है, बिहार अंतिम पे है बावन अंक के साथ। ध्यान रखना है एसडीजी गोल कौन रिपोर्ट जारी करता है, तो नीति आयोग करता है इसको। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिनको नीति आयोग जिन रिपोर्ट को जारी करता है, जैसे पिछली बार मैंने स्वच्छता सर्वेक्षण की बात की, इसमें मैंने एसडीजी गोल को रखा है। मैं हर पार्ट में आपको ऐसे एक दो योजनाएं बताऊंगा जो महत्वपूर्ण हैं। तो एसडीजी गोल इंडेक्स 2021 में केरल को मिला है प्रथम स्थान, बिहार अंतिम पे है, ठीक है, ध्यान रखना है इतना। अगला है देश का पहला बापू टावर। देश का पहला बापू टावर गर्दनी बाग पटना में बनाया जा रहा है। इसकी ऊंचाई कितनी है, तो 120 फीट है। देश का पहला बापू टावर, ध्यान रखिएगा देश का पहला है, गर्दनी बाग पटना में है, 120 फीट इसकी कुल ऊंचाई है। अगला क्वेश्चन है डगमारा जल विद्युत परियोजना। डगमारा जल विद्युत परियोजना कोसी नदी पे बनाई जा रही है। 130 मेगावाट इससे जल विद्युत जो है क्षमता इसकी होगी, 130 मेगावाट इससे बिजली उत्पादन होगा। इस पे टोटल जो खर्चा है वो 2400 करोड़ रुपीस का है, 2400 करोड़ रुपीस।
डगमारा जल विद्युत परियोजना पूछ सकता है किस नदी पे विकसित की जा रही है, तो कोसी नदी पे, जिसको बिहार का शोक कहा जाता है, डगमारा जल विद्युत परियोजना। ठीक है, तो ये पार्ट टू था। कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा, शेयर करिए दोस्तों के साथ। पार्ट थ्री कल मिल जाएगा आपको, और फिर उसके बाद नेशनल करंट पे आ जाएंगे, और जो कुछ छूटा फूटा विविध वाला चैप्टर है उसको मैं पार्ट फोर के नाम से बना दूंगा। उसमें कुछ चीज़ें मैं वैसे ही डिस्कस करने वाला हूं, जैसे बिहार दिवस जो अभी शुरू किए गए हैं, या फिर मैं वो डिस्कस करूंगा जिसमें आ, कुछ योज चीज़ों में, जैसे मान लीजिए किसी में सुपौल जो है प्रथम स्थान पे आया है, ठीक है, सत निश्चय में प्रथम पे है सुपौल, या फिर दूसरे जो डिस्ट्रिक्ट हैं कुछ योजनाओं में प्रथम पे है, तो उस पर एक विविध का नाम से मैं पार्ट फोर बनाऊंगा, वो भी देखिएगा, उससे क्वेश्चन जरूर मिलेंगे आपको। ठीक है, तब तक पढ़ते रहिए। All the best for your exam, thank you so much, जय हिंद।